तो दोस्तों इन दिनों में Believe Music Company ने यूट्यूब पे धमाल मचा रखा है, क्योंकि काफी सारे क्रिएटर को इन दिनों में Believe Music Company की तरफ से या तो Copyright Strike मिल रही है या फिर copyright claim मिल रहा है। तो ऐसे में सभी क्रिएटर हैं वो टेंशन में आ गए, क्योंकि उन्होंने टी सीरीज का नाम सुना है, जी म्यूजिक का नाम सुना और भी सुने, लेकिन Believe Music Company का नाम आज तक है वो नहीं सुना। और तो और जब इस कंपनी का नाम वो यूट्यूब पे सर्च करते हैं तो वहां पर भी इस कंपनी के नाम से कोई चैनल ही उन्हें नहीं मिलता है। तो भैया और ज्यादा टेंशन उनको हो गई। अब वो ये सोचने लगे क्या वाकई में Believe Music Company है वो सही है या फिर फेक है, क्या क्रिएटर को ये फेक Copyright Strike या क्लेम देती है या नहीं देती है। दोस्तों अगर आपको भी Believe Music Company की तरफ से कोई स्ट्राइक या फिर क्लेम मिला है तो इस वीडियो के साथ आप बने रहे, डिटेल के साथ पूरी जानकारी बताऊंगा और साथ में यह जानकारी भी आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से Believe Music Company से मिले Copyright Strike या क्लेम को हटा सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं technical nunia ji. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों Believe Music Company को जानने से पहले कुछ बेसिक जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए यूट्यूब का एक रूल है और रूल ये है कि आप किसी दूसरे की सामग्री या फिर कंटेंट को यूज नहीं कर सकते। कहने का मतलब कॉपी पेस्ट है वो आप नहीं कर सकते। अगर आप कॉपी पेस्ट करते हो तो यूट्यूब आपको दंड देगा और दंड के रूप में यहां पर दो चीजें हैं क्रिएटर को यूट्यूब की तरफ से दिए जाते हैं। पहला दंड तो यह है कि या तो क्रिएटर या चैनल को Copyright Strike मिलती है और दूसरा दंड यह है कि क्रिएटर को copyright claim मिलता है। जब स्ट्राइक मिलती है और अगले तीन महीने में लगातार तीन Copyright Strike आ जाती है तो अपना जो चैनल है वो फुरफुस हो जाता है। अगर क्लेम आता है तो वहां पर अपना जो चैनल है वो पूरी तरह से सेफ रहता है, लेकिन जो अर्निंग है वो हमारे खाते में ना आकर जिसने क्लेम दिया है या जिसने स्ट्राइक दी है उस कंपनी के खाते में चला जाएगा, तो वहां पर भी उस वीडियो से हमें कोई फायदा नहीं होता। तो यह है बेसिक सी बात। चलिए अब बात कर लेते हैं Believe Music Company के बारे में, क्योंकि आपको पता है, क्योंकि हमारे एक क्रिएटर साथी हैं, हमारे एक चैनल के सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझे इस बारे में जानकारी दी थी कि सर हमारे जो टीम है काफी सारे जो दोस्त मिलकर काम करते हैं तो उनके चैनल बने हैं। इन दिनों Believe Music की तरफ से काफी सारी यहाँ पे स्ट्राइक उनको मिल रही है या क्लेम उनको मिल रहा है, तो वाकई में ये सही है नहीं सही। तो भैया मैंने यहाँ पे इसकी पूरी जांच पड़ताल की है और जितना मैं यहाँ पे इस कंपनी के बारे में जान सका हूं उसके बारे में आपको मैं यहाँ पे बता रहा हूं। दोस्तों सबसे पहले अपन कंपनी के बारे में बात कर लेते हैं कि ये फेक है या फिर सही है। तो दोस्तों ये कंपनी बिल्कुल भी फेक नहीं है, बिल्कुल जेन्युइन ये कंपनी है, फ्रांस की ये कंपनी है, ठीक है। ये देखिए कंपनी है वो खुद का अपना म्यूजिक तैयार नहीं करती है, ये म्यूजिक का डिस्ट्रीब्यूशन वो करती है, डिस्ट्रीब्यूट ये करती है। मान लीजिए कैसे, जैसे मान लीजिए आप म्यूजिशियन हो या गायकार हो या फिर आर्टिस्ट हो, आपने अपना म्यूजिक तैयार किया, ठीक है, और इस कंपनी के साथ आपने एग्रीमेंट कर लिया। अब उस एग्रीमेंट के तहत क्या होगा कि ये कंपनी तो खुद यहाँ पे स्ट्राइक आपको नहीं देती है, लेकिन जिसका म्यूजिक था उसने आपको यहाँ पे Copyright claim या फिर स्ट्राइक दे दिया। क्योंकि देखिए कि जो आर्टिस्ट होता है, एक जो म्यूजिक होता है, जैसे छोटा लेवल उसका होता है तो लोग उसके बारे में जानते नहीं है, ठीक है। तो वो क्या करता है कि दूसरी कंपनी के साथ वो एग्रीमेंट करता है, ठीक है, क्योंकि वो कंपनियां फेमस होती हैं और फेमस के चक्कर में भैया वो आर्टिस्ट है वो भी फेमस हो जाता है। तो ऐसे में कोई भी जो आर्टिस्ट है या म्यूजिशियन है जिसका खुद का प्रोडक्शन है, तो भैया उनके साथ वो एग्रीमेंट कर लेता है और ये जो कंपनी है believe music company है, ये उसके म्यूजिक को डिस्ट्रीब्यूशन है वो कर देती है। अब देखिए किसी क्रिएटर को इस कंपनी की तरफ से यदि Copyright Strike या क्लेम आया तो साथ में देखिए यहां पर Believe Music Company का नाम भी आता है और उसके तुरंत नीचे यहां पर किसी दूसरी कंपनी का नाम आता है, कंटेंट आईडी वगैरह वगैरह कुछ यहां पे नाम आता है। तो ये आप ये सोच रहे हैं कि यार ये स्ट्राइक तो Believe Music की तरफ से आया लेकिन नीचे दूसरा क्या दे रहा है। जब इस नाम को अपन यूट्यूब पे सर्च करते हैं या वेबसाइट पे सर्च करते हैं तो भैया कोई दूसरा ही चैनल ओपन होकर आ रहा है, किसी दूसरे आर्टिस्ट का जो चैनल है वो ओपन होकर आ रहा है। तो दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा कि ये जो कंपनी है वो भी सही है, कोई फेक को Copyright Strike या क्लेम आपको नहीं देती है। हाँ, इतना जरूर है जिसका म्यूजिक था, जिसने इस कंपनी के साथ एग्रीमेंट कर रखा है भैया, उसने आपको यहां पे Copyright Strike या क्लेम दिया। अब यहां पे बात करते हैं कि यदि हमें ये क्लेम दिया है या स्ट्राइक हमें मिल गई है तो इसको अपन कैसे हटा सकते हैं। तो दोस्तों यहां पे देखिए यूट्यूब का एक रूल है, अगर आपने फेयर यूज किया है, फेयर यूज किया है तो इससे आप डिस्प्यूट है वो कर सकते हो, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो या अपील कर सकते हो कि ये जो स्ट्राइक है हमें फेक मिली हुई है। तो यूट्यूब उसकी जांच पड़ताल करेगा, जांच पड़ताल में यदि सही पाया जाता है तो आपकी स्ट्राइक या क्लेम है वो हटा लिया जाता है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि यूट्यूब है सही पकड़ भी नहीं पाता है और ऐसे में कंपनी के साथ भी कोई हमारा एग्रीमेंट नहीं होता। तो दूसरा तरीका यहाँ पे ये है कि जिस कंपनी के द्वारा आपको यहाँ पे स्ट्राइक है वहां पर देखिए एक ऑप्शन वहां पे आता है। फिलहाल मेरे पास तो ऐसी कोई Copyright Strike नहीं है, वरना मैं आपको वीडियो में दिखाता। तो वहां पर कंपनी से या सामने वाले व्यक्ति से कांटेक्ट करने का उनका लिंक है वो भी दिया होता है, या फिर उनका एड्रेस वगैरह वगैरह वो भी दिया होता है। तो वहां से आप उनके साथ कॉन्टेक्ट है वो कर सकते हो और उनके साथ एक एग्रीमेंट कर सकते हो। यदि स्ट्राइक आई है तो आप उनसे गुजारिश करोगे तो स्ट्राइक हटा लेगा। अगर क्लेम आया यानी रेवेन्यू शेयर हो रही है तो पूरी रेवेन्यू न जाकर के आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, साठ चालीस परसेंट ऐसा एग्रीमेंट कर सकते हो कि यार साठ रुपये मुझे दे दो और चालीस रुपये वो आप रख लो, वो तो एक एग्रीमेंट होता है। तो दूसरा तरीका ये है। अब देखिए मैं सीधे शब्दों में आपको बताना चाहूंगा, सबसे पहले तो देखिए उस कंपनी के साथ आप एग्रीमेंट करें। अब एग्रीमेंट या तो उसकी वेबसाइट पे आप विजिट कीजिएगा, ठीक है, वेबसाइट पे आप विजिट करोगे तो उनका कंटेंट है इसका पूरा पेज आपको मिल जाएगा, मेल एड्रेस आपको मिल जाएगा, लाइव लाइव तो सपोर्ट तो नहीं मिलेगा वहां पे, तो उनसे आप बातचीत कीजिएगा कि हमने ये म्यूजिक आपका यूज किया है और हम आपसे एग्रीमेंट करना चाहते हैं, तो कुछ रेवेन्यू आपको शेयर कर देंगे और हो सकता है कि आप पे वो थोड़ा सा विश्वास कर ले तो पूरी सौ परसेंट की परसेंट रेवेन्यू है वो आपके पास है वो रहने दे, लेकिन कंपनी से आपको इसके लिए बात है वो करनी पड़ेगी।
फाइनली ये कहूंगा कि जो Believe Music Company है वो फेक कंपनी नहीं है, ये सही कंपनी है। हालांकि खुद का म्यूजिक नहीं है, म्यूजिक का एक डिस्ट्रीब्यूशन है वो करती है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों शायद आप समझ गए होंगे। अगर समझ गए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसके अलावा यदि आपके और भी कोई सवाल हैं तो वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। यदि Believe Music Company को लेकर सवाल हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहां पर भी आप अपने सवाल मुझसे पूछ सकते हैं। एक बार फिर से कहूंगा, अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन उसे भी दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।